जाडी के पीछे चोर एक दिन रामन अपने बाग में पौधों को पानी से सीच रहे थे जब वो एक जाडी के समी पाए तो वहाँ उन्होंने एक चोर को छिपा हुआ देखा ये भगवान ये आदमी चोर हो सकता है पर मैं अकेले उसे नहीं पकड़ पाऊंगा अगर मैं चिलाऊंगा तो वो भाग जाएगा सारे पडोसियों को यहाँ बुलाने के लिए मुझे कोई तरकीब लड़ानी पड़ेगी चतुर रामन ने मन में एक योजना बनाई उसने अपनी पत्नी को बुलाया लक्षमी ज़रा पानी ले आना अभी लाती हूँ, पर किसलिए चाहिए? मैं मूँ धोना चाहता हूँ रामन ने कुछ पानी अपने मूँ में ड़ा और धारी के पिछे छिपे चोर के मूँ पर उसे थूख दिया लक्षमी मुझे एक और लोटा पानी चाहिए रामन की पत्नी चकित हुई, पर उसने उन्हें और एक लोटा पानी दिया जो रामन ने फिर से चोर के मूँ पर फिल दिया लक्षमी मुझे एक और लोटा पानी चाहिए रामन की पत्नी को बहुत आश्चर्य हुआ, पर उसने उन्हें और एक लोटा पानी दे दिया क्या हुआ आपको? ऐसा क्यों कर रहे हो? रामन ने कुछ उत्तर नहीं दिया, पर इस बार उन्हेंने पानी को पत्नी के मुँपर फूँग दिया और फिर जैसा उन्होंने सोचा, वैसे ही हुआ, उनकी पत्नी चिल्लाने लगी उसका शोर सुनकर, सभी पड़ोसी वहां आगे, मच्मी ने सबको पूरी बात बता आपने अपनी पत्नी के मुँपर पानी क्यों थूका? मेरे प्रिये दोस्तो, मैंने अपनी पत्नी के मुँपर पानी डाला, तो वो सहन नहीं पा रही है पर इस जाडी के पीछे एक आदमी है, वो तो बहुत ही सहन कर रहा है मेरे बाहर बाहर पानी डालने पर भी वो चिल्लाया नहीं पड़ोसियों ने जाडी में चिपे चोर को पकड़ा और उसे राजा के पास ले गए रामन की पत्नी और पड़ोसी ये समझ गए कि रामन ने चोर को पकड़ने के लिए ही ये नाटक रचाया था